ओम स्रीगने सायनम दोस्तू एश्टू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इसे वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 मई सुकरवार के रासी फल के बारे में की हा दिन कुम राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फैदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान नेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रह स्थ की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट ह अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो कोंस सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा कुम बराशी वालों के लिए सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कार्य योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कार्य का सुबारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों साथी साथ भूमी भवन वा ग्यानिक दश्टिकॉर्ण और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहिता प्रदान करेगी बड़े वजरुगों का इशने और आशिरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तों साती सात जिस समाचार को प्राप्त करनी के लिए आप काफी समय से प्रियास कर रहे थें आज उ जोजना बद तरीके से करने की आपको आवश्च रकता है नोकरी के लिए दी गई प्रितियोंगी प्रिक्षा के पेड़ाम भी आपके पक्ष में आ सकते हैं अपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से एकागर चित रहें आपको सपलता आवश्य ही प्राप्त होगी ग्या सामाजिक वैराजनेतिक गति विदियों से थोड़ी दूरी बना कर रखें इसमें समय वर्थ होने के अलावा और कुछ प्राप्त आपको नहीं होने वाला दिल की अपेक्षा दिमाग से आप निर्ण लें दोस्तों साथी साथ आपका स्वभी मान किसी भी परिस्तिती में हि आखिला मिलेगा अनुबवी तथा जिम्मेदार लोगों का मार्ग दर्सन आपको और अधिक मजबूत बनाएगा जिससे आपको उचित परिणाम हांसिल होंगे और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों गलत बात का प्रतिकार करने से एक आरण ही लोग आपके विपक्ष में आएंगे आपको हर काम बड़ी संजिदगी और गंबिरता से करना चाहिए थोड़ी सी भी लापरवाई के परिणाम घातक हो सकते हैं किसी रिष्टिदार के स्वास्थ को लेकर भी आज टें सन रहेगी विध्यारती हास परिहास वे मनुरंजर आदी के विर्थ के काम में पढ़कर अपनी पढ़ाई के साथ समझोता ना करें पैसे के मामलों में भी किसी पर आज आपको भरोसा नहीं करना फाइदे बन रहेगा राज की ए मामलों के कारों में बहुती आपको सावधा साथी साथ कोई नया निवेस करने से पहले आप अच्छी तरे से जांच पढ़तार कर ले इस समय आर्थिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है घर के बड़े बुजर्गों वे वरिष्ट सदस्यों के स्वास्त का भी आपको विशेश रूप से ध्यान रखनी के आवश शकता है अजनवी वे आई परिचित लोगों से वेवार में लेंदेन में साफधानी बरतने की आपको आवश शकता है खर्चों पर भी आप नियन तर्ण रखें इससे आपकी आर्थिक ववस्ता में काफी हद तक सुधार आएगा साथी साथ घर के लोगों के बीच किसी हलकी फुलक और सैयम बना कर रखना अति आवश शक हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तों जो लोग अभी तक सिंगल हैं उनके जीवन में कोई प्यारा साथी दस तक दे सकता है अपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे क को समझने का आज दिन हैं जीवन साथी वे परिवार जनों का सयोग आपके आत्म वल वे आत्म विश्वास को बना कर रखेगा और आप तनाव मुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामपत्य संबंदों में मधूरता बनी रहेगी परिवार आपकी प्राथिमिक को का आशिरवाद वे इसने आपके आत्म विश्वास को बना कर रखेगा जहां दोस्तों परिवार में आज सांती का वातावर रहेगा संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्य लेते रहें किसी पुराने मित्र के मिलने से हर दिक खुसियां आपको आज प् रहें प्रतिस प्रदाओं पर आज आप विजय प्राप्त करेंगे नए कार्ये सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा साति सात कारे छित्र में भी काम की अधित्ता रहेगी और दिन भगदौर में व्यतीत होगा दोस्तों साति सात आप पिछले चैपार में जी तोड बहनत वे परिश्रम कर रहेते काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक प्रिणाम हासिर होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजनाय भी बनेंगी जो आपके लिए अवस्ते ही लाबदाइक साबित होंगी वेवसाय में नेने प्रियोगों पर अमल करना आपके लिए आवश्चक है क्योंकि वर्तवान इस्तिती के कारण कारों के नीकी में परिवर्तन जरूरी है अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समें आपके काफी अनुकूल है जो की आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाएक साबित होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आप अपने सेहत की छमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी सारा इक छमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे जैं दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा आज आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उरजावान महसूस करेंगे साती साथ दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना काल यानि साम के समय आपको यह उपाय करना है जैं दोस्तो आपको करना क्या है जैं दोस्तो आज आपको साम के समय घर के इसान कौन यानि घर का उत्तरी पूरवी कौना अत्वा घर का पूजा इस्थान जैं दोस्तो इस जगा आपको एक घी का दीपक जलाना है जैं दोस्त के सूती धागे की आपको बाती लगानी है ज्यां दोस्तो इसके बाद आप इस दीपक में दो लॉंग भी डाल दें इसके बाद आप इस दीपक को जलाएं ज्यां दोस्तो इतना करने मात्र से ही इसका आप तुरंत प्रवाब देखेंगे मालक्षमी के आशिरवास से आपके गर में धन सुक्सम्पत्ती का वास होगा जया दोस्तों आपके जीवन में धन संबंदित जो भी परिसानिया चल रहे हैं मा लक्षमी के आसिरवाद से सभी परिसानियों का अंत होगा और आपके घर में धन सुक्सम्पत्ती का वास होगा मा लक्षमी आपके घर में वास इस उपाई को आप अवश्चे करें आपको अवश्चे ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो मालक्षमी का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै मालक्षमी अवश्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद